हेलो फ्रेंड, आज हम Bharva Karela बनाएंगे। इसे हमने नमक में पकाया है। नमक में पकाने की वजह से इसमें ज़ीरो परसेंट ऑयल यूज होता है और उसकी वजह से कड़वे भी नहीं लगते हैं, तो इसे बच्चे भी पसंद करते हैं। तो फ्रेंड, उम्मीद है कि आपको यह तरीका ज़रूर पसंद आएंगे। तो चलिए सबसे पहले मसाला तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए दो मीडियम साइज़ के प्याज लिया है। प्याज को रफली काट लेंगे। तो इसे हम मिक्सी में पीसेंगे, तो इसीलिए रफली काट रहे हैं। इसे मिक्सी के जार में डाल देते हैं। और दो हरी मिर्च ली है, जो कि इसे भी हम रफली काट लेंगे और इसी मिक्सी के जार में डाल के पीसेंगे। तो ये भी डाल देते हैं और मसाला ऐड कर लेंगे, जैसे कि छः से सात लहसुन के कलियां, दो चम्मच सौंफ है, सौंफ से थोड़ा सा मिठास आएगा करेला में, दो चम्मच राई लिया है, राई भी आप ज़रूर डालें, इसे भी डाल देते हैं। एक चम्मच काली मिर्च लेंगे, चाहे तो आप इसमें और भी मसाला ऐड कर सकते हैं। एक चौथाई कप पानी डाल देंगे मसाला पीसने के लिए। तो इसे हम बारीक पेस्ट बना लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने बारीक पेस्ट बना लिया है। इसे साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पे 500 ग्राम हमने करेला ली है। तो करेला कुछ इस टाइप का होना चाहिए जो कि भरवा बनाने में आसानी हो, अच्छा सा शेप भी आएगा। तो करेला को धो लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने करेले को धो लिया है, हाथ में पानी लग गया था, तो बस तुरंत से करेला को धो लेंगे। अब एक कटोरी में एक चम्मच नमक लेंगे, इससे कम भी नमक आप यूज कर सकते हैं। इस नमक को बस थोड़ा थोड़ा करेले पे इस तरीके से घीसना है। आप चाहे तो जितना थोड़ा लगा सकते हैं लगा लें, पर यह है कि नमक पूरे छिलके पे आ जाना चाहिए इस तरीके से। तो फ्रेंड, करेला में हम नमक तो लगाते ही हैं, फिर लगा के उसे धोते हैं या हम छिलके को छील के फिर उसमें नमक में लगा के फिर छिलके को धोना पड़ता है। इसमें आपको इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बस इस तरीके से आप करेले में नमक लगा लीजिए। और ये नमक बिल्कुल ज़्यादा भी नहीं होता है, आप सोचेंगे कि ये नमक ज़्यादा भी हो जाएगा, इतना तो यूज हो ही जाता है और इसमें कुछ भी वेस्ट नहीं होगा। आप वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो हमने करेले में नमक इस तरीके से लगा लिया है, तो थोड़ा सा नमक बच भी गया है, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए करेला हमारा तैयार है नमक लगा के। आप देखिए क्या करेंगे, एक तावा लेंगे हम। तो तावा वो वाली चाहिए जिसमें हम रोटी बनाते हैं, तो लोहे का तावा होना चाहिए, नॉन स्टिक तावा नहीं चलेगा। आप लोहे के ही तावा में बनाएं, इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा, तभी इस करेले का बहुत ही अच्छा taste आएगा। अब इस तावा को हमने गर्म कर लिया है हाई फ्लेम पे। अब फ्लेम हमारा लो है, उसमें ये करेला को रख देंगे। तो सारे करेले को इस तरीके से सेट कर देंगे।
तो करेला हमारा सेट हो गया है। अब इसे कुछ ऐसा ढक्कन लेंगे जो कि चारों साइड से ढक जाए, तो ताकि जब हम गर्म होगा करेला तो भाप बाहर नहीं निकलेगा। तो इसे ढक देते हैं इस टाइप से ढक्कन से। तो मैं दिखाती हूँ, फ्लेम हमारा लो है। लो फ्लेम पे देख सकते हैं फ्लेम हमारा लो है। तो लगभग लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक इसे पका लेते हैं। तो मैं यहाँ पे तीन मिनट ही पकाई हूँ। तो देख सकते हैं करेले में नमक कितना छोड़ दिया है। तो इसमें अलग से पानी नहीं डाला हमने, बस करेला और नमक की वजह से इसमें पानी छोड़ देते हैं। तो लो फ्लेम पे हमने पका लिया है लगभग पाँच मिनट तक। अब इसे पलट लेंगे। तो पलटने के बाद आप देख सकते हैं करेला ने अपना कलर चेंज कर लिया है, मतलब पकने लग गया है करेला। तो इस तरीके से पलट लेंगे और इसको बंद कर देंगे फिर से वही पाँच से सात मिनट के लिए, या या तो करेला हमारा जितना देर में पक जाएगा उतना देर तक आप बीच में चेक भी कर सकते हैं। बस फ्लेम को लो ही रखेंगे। तो इसे फिर से पाँच से सात मिनट तक पकने देते हैं। पाँच से सात मिनट में देखेंगे कि करेला हमारा पक गया है और पानी भी सूख जाता है। तो ये देखिए पानी भी सूख गया है। तो फ्रेंड अगर आपके पानी नहीं सूखते हैं तो आप फ्लेम को तेज करके करेला को पकने के बाद पानी सुखा लें। पानी सुखाएँगे तभी taste अच्छा आएगा। तो करेला पक गया है, जो इस तरीके से थोड़ा सा डार्क हो गया है तो वो टाइट हो जाता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि करेला हमारा कच्चा है, वो नमक की वजह से थोड़ा सा टाइट हो जाते हैं। तो अब क्या करेंगे, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे बंद करके छोड़ देंगे ताकि करेले से जो गरम गरम भाप निकलेगा उसकी वजह से पसीने में जो करेला टाइट हो गया है वो सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसे छोड़ देते हैं जब तक ठंडा ना हो जाए। ठंडा होने के बाद इसका बीज निकालेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा करेला ठंडा भी हो गया है और सॉफ्ट भी हो गया है। अब इसका बीज निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं कलर भी चेंज हो गया है, करेला अच्छे तरीके से पक गया है। चाहे तो करेला को इस टाइम आप 80 परसेंट भी पका सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बिल्कुल करेला को 100 परसेंट पकाई हूँ। अब इसका बीज निकाल लेंगे। तो फ्रेंड मैं इसमें सारे बीज यूज कर रही हूँ, जैसे कि ये तो अच्छे वाले बीज है, जैसे कि करेले के अंदर जो बीज पक भी जाते हैं तो वो भी बीज मैं यूज करी थी इस वीडियो में। आप चाहे तो उसे फेंक भी सकते हैं, अगर आपको पसंद नहीं है, पके हुए वाले बीज नहीं यूज करना है तो आप उसे फेंक भी सकते हैं। पर मैं इसमें पक्का बीज और कच्चा बीज दोनों यूज करती हूँ। तो सारे बीज को हम निकाल लेंगे और इस बीज को क्रश करेंगे।
तो उससे बहुत ही अच्छा taste आएगा। जब हम बीज को भी पीस के डालते हैं, पीस के भी आप डाल सकते हैं, तो मैं यहाँ पे क्रश करके बीज को डाली थी तो उससे भी अलग taste आता है। तो ये देखिए ये वाला बीज पका हुआ है, तो इसे भी मैं यूज कर लूँगी। taste में कुछ भी फर्क नहीं होता है, बीज से भी एक अलग ही taste आता है करेले का। जब आप, आप पकाएंगे तो आपकी किचन में बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी इस बीज की पकने की वजह से। तो अब इस बीज को क्या करेंगे, क्रश कर लेते हैं। तो इसे हम मिक्सी में क्रश नहीं करेंगे, आप चाहे तो जिसमें अदरक लहसुन कूटते हैं उसमें भी क्रश कर सकते हैं। मैं इस तरीके से क्रश कर लेती हूँ। सिलबट्टे की ऊपर से जो बट्टा होता है उस, उसकी, उससे मैं इसे क्रश कर लूँगी और इसे साइड में रख लेती हूँ। ये क्रश हो गया है, तैयार है। अब एक कढ़ाई लेंगे। अब इसमें एक चम्मच के लगभग सरसों का ऑयल डाले हैं। इसको अच्छे से गर्म कर देंगे। आप चाहे तो ऑयल इस जगह और थोड़ा कम भी यूज कर सकते हैं या ज़्यादा भी यूज कर सकते हैं। अभी इसमें हमने राई वो सॉरी जीरा डाला और हींग डाला। अब इसमें एक चम्मच हल्दी डाला, दो चम्मच धनिया पाउडर डाला। फ्लेम हमारा लो है, अगर आपकी कढ़ाई ज़्यादा गर्म हो जाते हैं तो फ्लेम को बंद कर लें, तभी सूखी मसाला डालें। इसको एक मिनट तक मिक्स कर लिया। अब ये जो हमने मिक्स किया हुआ पिसा हुआ मसाला था वो डाल दिया। तो फ्रेंड लास्ट स्टेप जरूर देखिएगा, नहीं तो आपकी सब्जी अधूरी रह जाएगी। अब इसमें चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दिया। मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जो भी आप डालते हैं सब्जी में, बस इसमें आमचूर्ण या नींबू नहीं जाएगा। तो इसे भी हमने बीज को भी इसी में डाल दिया। अब इसमें taste के अनुसार नमक डालेंगे। अगर आपको लगता है कि नमक ज़्यादा हो जाएगा, हमने नमक पहले घीस रखा है इतना सारा, तो आप इस टाइम नमक थोड़ा कम ही यूज करेंगे। और इसे पाँच मिनट तक पका लिया हमने, लो फ्लेम पे मिक्स कर लेते हैं। तो फिर से एक बार मिक्स करके पकाएंगे। तो उससे पहले हमने देगी मिर्च डाला है। अब इसे भी मिक्स कर लेंगे और फिर से फैला के इसे पकने देंगे, क्योंकि हमने तेल कम यूज किया है तो लो फ्लेम पे पकाना होगा। तो ये देखिए हमने इस टाइम पाँच मिनट तक हमने पकाया था, तो थोड़ी सी मसाला नीचे चिपक गई है। बस इसी तरीके से पकाना है, तभी सब्जी का मसाला का अच्छा taste आएगा, बिना तेल का जो हम पका रहे हैं मसाला। तो अब इसे मीडियम फ्लेम पे लगभग डेढ़ से दो मिनट तक मिक्स करते हुए पकाएंगे, ताकि जो भी मसाले में पानी होगा वो सूख जाएगा। जब मसाले का पानी सूखने लग जाएगा तो आपको पता चल जाएगा। बस गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे। तो फ्रेंड ये वाली सब्जी अगर आप एक बार बनाएंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरीके से बनाना है। बस इसमें नमक का थोड़ी सी होता है कि कहीं हमने नमक शुरू में ज़्यादा घिस दिया तो इस टाइम कहीं ज़्यादा ना हो जाए।
तो वैसे ज़्यादा नहीं होता है। अगर आप इस तरीके से नमक घिस के पकाएँगे तो अब इस तरीके से मसाला भर लेंगे करेला में। तो फ्रेंड, ये वाला स्टेप ज़रूर देखिएगा। तो इसी तरीके से भर लेते हैं। ये वाला करेला बहुत ही टेस्टी बनता है, करवा तो बिल्कुल एक परसेंट भी करवा नहीं लगेगा। आप कमेंट में ज़रूर बताना आपकी सब्जी कैसी बनी थी। तो करेला भर के हमने तैयार कर लिया है। अब फिर से वही सेम कढ़ाई लेंगे। इसमें हमने लगभग एक चम्मच ही तेल डाला है, चाहे तो आप ग्रीस भी कर सकते हैं। थोड़ी सी ब्रश में लगा के ग्रीस कर लीजिए कढ़ाई को। अब इसमें सारे करेले को डाल देंगे। तो टिप्स ये है, देखिए आप ध्यान से इस करेले को इस तरीके से दबा देंगे। इससे क्या होगा कि हमने तेल जो कम यूज किया है तो करेला अच्छे से गोल्डन हो जाएगा। तो इसे जब भी रखते हैं तो रखते टाइम थोड़ा सा इस तरीके से दबा दीजिए। तो सारे करेले को इस तरीके से सेट कर देंगे और इसे लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक पकने देंगे। आप बीच में चेक भी कर सकते हैं कहीं करेला जल तो नहीं रहा है। तो पाँच मिनट के बाद मैं इसे चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए बहुत अच्छा कलर आया है। तो इसे फिर से मैं पाँच मिनट तक पका लूँगी बंद करके। तो फ्रेंड थोड़ा सा ज़्यादा भी पका सकते हैं क्योंकि मसाला भी अच्छे से गर्म हो जाएगा, करेला के अंदर उसका फ्लेवर चला जाएगा तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो ये लीजिए करेला हमारा तैयार है, भरवा करेला नमक में पका हुआ। तो फ्रेंड अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। न्यू वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Cook with indian taste को फेसबुक पेज पे भी लाइक एंड फॉलो करें। तो फ्रेंड थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप वीडियो के एंड में भी चार वीडियो और देख सकते हैं। अगर वही वीडियो पे ही क्लिक करेंगे तो वहीं से वीडियो खुल जाता है, तो आप वहां से भी वॉच कर सकते हैं। Bye bye.